हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaur Classes पर। तो बच्चों, आज One Shot Series में हम करने वाले हैं Linear Programming प्रॉब्लम्स। अब Linear Programming प्रॉब्लम करने से पहले आपको बता दूं, जो One Shot Series है उसका ये लास्ट पार्ट है, यानी सारे के सारे One Shot मैं आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ। नहीं मिल रहे हैं तो मैं आई बटन में ऊपर लिंक दे दूंगा पूरी Playlist का, वहाँ पर जाके आप जो भी One Shot देखना है पूरी Playlist में से जो आपको चूज़ करना है वो आप One Shot देख सकते हैं। इसके अलावा आपको जो MCQ सीरीज़ है उसकी भी Playlist अवेलेबल है, और जो, अ, केस स्टडीज़ है उसकी सीरीज़ भी अवेलेबल है, और जो रेगुलर वीडियोस हैं उसकी भी केस स्टडीज़ अवेलेबल है। यानी आपके board Exam के लिए कंप्लीट मटेरियल चैनल के ऊपर अवेलेबल है। बस आपको आना है, देखना है, पढ़ना है और अपने एग्जाम के अंदर लिख कर आना और बहुत अच्छे अच्छे नंबर लेकर आने हैं। तो I hope आप लोग ऐसा करेंगे, और उसके लिए बस आपको वीडियो को देखना है, चैनल को लाइक करना है अगर वीडियो अच्छी लगती है तो, और सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन को प्रेस करके रखना है, ताकि आपके एग्जाम तक जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मैं प्रोवाइड करूं वो आप तक तुरंत पहुंच सके बिना किसी देरी के। तो हम स्टार्ट करते हैं Linear Programming problem. Linear Programming problem जब हम करते हैं तो इसमें कोई ऐसे स्पेसिफिक फार्मूलाज वगैरह आपको याद नहीं करना, कंसेप्ट को समझना है। कंसेप्ट को जब आप समझेंगे तो आपके सामने कुछ, अ, चीज़ें यहाँ पर आएंगी, जैसे ऑब्जेक्टिव फंक्शन। ऑब्जेक्टिव फंक्शन वो फंक्शन होता है जो आपको मैक्सिमम या मिनिमम जिसकी आपको वैल्यू निकालनी होगी, जिसको हम डिनोट करते हैं जेड से। तो आपको स्टेटमेंट पढ़ के ये फाइंड करना है कि आपसे क्या पूछा जा रहा है, क्या मैक्सिमम, अ, वैल्यू पूछी जा रही है या किसकी मिनिमम वैल्यू पूछी जा रही है। That is called our objective function. Constraints, जो आपको सिचुएशन दे रखी होंगी डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस, कंस्ट्रेंट को आप ये भी कह सकते हो लिमिटेशंस। तो जो भी आपको सिचुएशन दे रखी होंगी उनसे आपको एक लीनियर इनइक्वलिटीज डेवलप करनी है। ठीक है, इक्वेशंस नहीं बनती यहाँ पर, लीनियर इनइक्वलिटीज बनती हैं, यानी साइन में ग्रेटर देन और इक्वल्स टू या लेस देन इक्वल्स टू का साइन इस तरीके से आपको उसमें लगाना है। Feasible region and feasible solution. Feasible region होता है जितनी भी आप लाइंस बनाओगे वहाँ पर उन लाइनों को ग्राफ में हम ड्रॉ करके, उनको ड्रॉ करने के बाद एक कॉमन रीजन निकालेंगे और that common region is called the feasible region. Optimal solution, अब जो वो फीजिबल रीजन आएगा उस फीजिबल रीजन से हम, हमारे पास दो अलग-अलग मेथड हैं, उन मेथड की हेल्प से हम एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। जो एक्स वाई की वैल्यू आएगी जिस पर मैक्सिमम या मिनिमम जो भी आंसर आपको चाहिए वो आंसर आपका आएगा, उसको हम बोलेंगे ऑप्टिमल सॉल्यूशन। तो उस, अब इसमें जो क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन में एक बात तो सिर्फ इतना आता है कि फॉर्मेशन ऑफ एन LPP, यानी आपको सिर्फ कंस्ट्रेंट्स बनाने हैं, सॉल्व नहीं करना है। तो क्वेश्चन में जब भी आप पढ़ोगे करोगे तो हमेशा ध्यान रखना कि आपसे पूछा क्या जा रहा है। अगर आपसे पूछता है कि फॉर्मेशन यानी फॉर्मुलेट द LPP, तो आपको सिर्फ कंस्ट्रेंट्स बनाने हैं, जेड बनाना है, बस खत्म, उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। लेकिन अगर आपसे सॉल्यूशन पूछा जाता है ग्राफिकल मेथड से, तो सॉल्यूशन में दो तरीके होंगे, या तो कॉर्नर पॉइंट मेथड या फिर ISO profit and ISO cost method. तो अगर क्वेश्चन में कोई स्पेसिफिक नाम दे दिया कि यूजिंग कॉर्नर पॉइंट मेथड, तो आपको वही यूज़ करना है। अगर मेथड का नाम दे दिया आईएसओ प्रॉफिट एंड कॉस्ट, तो आपको वही यूज़ करना है। अगर कोई नाम नहीं दिया तो फिर आप फ्री हैं, जो आपको अच्छा लगे, जैसा अच्छा लगे, आपको कॉर्नर पॉइंट अच्छा लगता है, ईजी लगता है, उससे करो। आपको आईएसओ प्रॉफिट कॉस्ट अच्छा लगता है, आप उससे करो, फिर आपकी मर्जी होगी। तो बस यही सारी चीज़ें इसके अंदर हैं जो हमें समझनी है, करनी है।
अब जो इसमें अलग अलग टाइप की जो प्रॉब्लम्स आती हैं उसमें मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम होती है, डाइट प्रॉब्लम होती है, ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम होती है, असाइनमेंट प्रॉब्लम्स होती है, ये सारे हम डिस्कस करेंगे किस तरह से आपको इनको फॉर्मुलेट करना है। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपके पास है, इसमें आपके सामने दिया जा रहा है कि एक मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम है। अब मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम में क्या कहता है कि a furniture manufacturer makes two product. एक फर्नीचर मैन्युफैक्चरर है वो दो तरह के आइटम बना रहा है। क्या क्या बना रहा है? एक चेयर बना रहा है और एक टेबल बना रहा है। Chair and table. Processing of this product is done on the two machine A and B. ये चेयर और टेबल जो बनाते हैं ना, उसको बनाने के लिए करा कि दो तरह की मशीनों का वो इस्तेमाल कर रहा है। एक मशीन ए है और एक मशीन बी है। A chair require two hours on machine A and six hour on machine B. जब आप एक चेयर बनाते हैं ना तो मशीन ए पर आपको उसके लिए दो घंटे लगाने पड़ते हैं और मशीन बी पर उसको छः घंटे लगाने पड़ते हैं अगर आप एक चेयर बनाते हैं। A table require five hours, a table require five hours on the machine A and no time on machine B. जो टेबल है उसको सिर्फ पाँच घंटे लगते हैं मशीन ए पर और मशीन बी की उसमें कोई ज़रूरत नहीं है, यानी मशीन बी का वहाँ पर कोई काम नहीं है। There are sixteen hours per day available on the machine A and thirty hours on machine B. जो टोटल मशीन हमारे पास अवेलेबल है, सिक्सटीन आवर्स के लिए मशीन ए अवेलेबल है और थर्टी आवर्स के लिए मशीन बी अवेलेबल है। Profit gain by the manufacturer from a, from a chair and a table is rupees two and rupees ten. ये प्रॉफिट उन दोनों को मिल रहा है और टेबल और चेयर पर मिल रहा है। Formulate this problem as a LPP and maximise the total profit of the manufacturer. अब यहाँ पर सिर्फ आपको कह रहा है कि फॉर्मुलेट करना है, सॉल्व नहीं करना है। फॉर्मुलेट करना है तो मतलब आपको सिर्फ कंस्ट्रेंट्स बनाने हैं, उनको सॉल्यूशन नहीं करना है। अब कंस्ट्रेंट जब हम बनाएंगे, मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम जब आती है तो आप इसमें क्या कर सकते हो, एक एक टेबुलर फॉर्म में इसको एक्सप्रेस कर लो सारे डाटा को, ताकि आपको समझना और करना आसान हो जाए। अगर आप डायरेक्टली भी करना चाहें डायरेक्टली कर सकते हैं, मतलब वो टेबल बनाना मैंडेटरी नहीं है, वो आपकी समझ के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आप टेबल बनाना, बनाना चाहते हैं उसमें आप कन्वीनियंट फील करते हैं तो वो बनाओ। अगर डायरेक्टली आपको लगता है भाई मैं तो डायरेक्टली इक्वेशन बना दूंगा, मेरे को टेबल की ज़रूरत नहीं है, तो आप फिर उसके साथ जाओ। तो टेबल में आपको क्या करना है, आपको जो दो आइटम बनाने हैं, आपको बनाना है क्या क्या, चेयर और टेबल। यहाँ लिख लो आप चेयर, चेयर कितनी बनानी है ये मान लेते हैं हम एक्स, टेबल कितनी बनानी है ये मान लेते हैं वाई। अब इनको बनाने में आप जिन चीज़ों का यूज़ करने वाले हो वो आप इधर लिख लो। हम मशीन ए और मशीन बी इन दो का यूज़ कर रहे हैं। मशीन ए, अब मशीन ए का जो टाइम है हम यूज़ कर रहे हैं आवर्स में, तो आप यहाँ पर यूनिट लिखना चाहो लिख दो, नहीं लिखना चाहो कोई बात नहीं, क्योंकि ये तो हम अपनी उसके लिए बना रहे हैं समझ के लिए। और जो मशीन बी है वो यहाँ पर लिख दो।
अब आप ये देखो जो डाटा आपके पास था, अगर ये आपको अलाउ करे थोड़ा सा पेंसिल एग्जाम में जब जाते हो ना, पेंसिल लेके जाते ही हो तो हल्का हल्का सा बेशक आप यह मार्क कर लेना कि जो जो इंपॉर्टेंट डाटा है, ताकि आपको बार बार सब कुछ ना पढ़ना पड़े। तो जैसे अब यहाँ पर चेयर में कह रहा है कि भाई दो घंटे मशीन ए पर लगते हैं, तो चेयर वाले कॉलम में जाओ, मशीन ए के सामने दो घंटे, मशीन बी के सामने छः घंटे। जब आप टेबल बनाते हैं तो पाँच घंटे मशीन ए पर लगते हैं और मशीन बी की तो ज़रूरत ही नहीं है, तो उसका मतलब वहाँ पर ज़ीरो आवर्स लगते हैं। अब उसके बाद आप देखोगे जो मशीन ए और मशीन बी है वो कितने घंटे के लिए अवेलेबल है। मशीन ए हमारे पास सिक्सटीन आवर्स के लिए अवेलेबल है, तो यहाँ मशीन के सामने इधर एक और लाइन बेशक ड्रॉ कर लो, लेस देन इक्वल्स टू सिक्सटीन, कि मशीन जो आपके पास सिक्सटीन आवर्स के लिए अवेलेबल है और मशीन बी थर्टी आवर्स के लिए अवेलेबल है, इससे ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, इसलिए लेस देन इक्वल्स टू का साइन लगाना है। या तो सिक्सटीन आवर्स के लिए अवेलेबल होगी या उससे कम होगी, ज़्यादा नहीं हो सकती है, इसलिए लेस देन इक्वल्स टू का साइन यहाँ पर लगाएंगे। तो कंस्ट्रेंट अब आपके हो गए तैयार। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखना है कि जो यहाँ टाइम आप लिख रहे हो ना, ये सारा आवर्स में होना चाहिए, ये भी आवर्स में, ये भी आवर्स में, ये भी आवर्स में। अगर कहीं पर यूनिट किसी की चेंज है तो यूनिट आपको सेम कर लेनी है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, बहुत कॉमन सी मिस्टेक हो जाती है। तो पहला कंस्ट्रेंट बन गया two x plus six y less than equals to sixteen. यहाँ से आप टू कॉमन निकाल सकते हो, तो x plus three y less than equals to eight, ये बन गया हमारा पहला कंस्ट्रेंट। तो दूसरा कंस्ट्रेंट आप बनाओगे तो six x plus zero y, zero y है तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो six x less than equals to thirty, यहाँ से आप सिक्स कॉमन निकाल देंगे तो एक्स आ जाएगा less than equals to five. ये बन गया दूसरा कंस्ट्रेंट। अब इनके अलावा एक कंस्ट्रेंट हमेशा, जिसे आप कह सकते हो इनविजिबल कंस्ट्रेंट, वो हमेशा यहाँ पर होता है। जब भी आप ये वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चन करते हो ना, हमेशा वो कंस्ट्रेंट होता है। अगर कोई स्पेसिफिक उसकी वैल्यू दे रखी है तो ठीक है, नहीं दे रखी है तो वो आपको लिखना ही लिखना है। क्या लिखना है? क्योंकि जब भी आप यहाँ पर कोई भी चीज़ बनाओगे, टेबल बनाओगे, चेयर बनाओगे, नेकलेस बनाओगे, कुछ और चीज़ बनाओगे, जो भी चीज़ बनाओगे, क्या नेगेटिव बना सकते हो? नहीं बना सकते ना। नेगेटिव नहीं बना सकते तो इसका मतलब है कि या तो आप कुछ नहीं बनाओगे, जीरो हो गया, या फिर कुछ पॉजिटिव वैल्यू बनाओगे। यानी जो आप यहाँ पर चेयर और टेबल ले रहे हो ना, एक्स और वाई, तो एक्स की जो वैल्यू है वो greater than equals to zero होगी और वाई की value greater than equals to zero होगी। इनको मैं बोलता हूँ इनविजिबल कंस्ट्रेंट। और ये बहुत बार स्टूडेंट जो है इसको छोड़ देते हैं, इसको नेगलेक्ट कर देते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा कुछ मेंशन नहीं होता कहीं पर भी कि इनको आपको लिखना है। लेकिन ये आपको ध्यान रखना है कि लिखना ज़रूर है, इनके बिना आपका क्वेश्चन पूरा नहीं होता है। हाँ, अगर क्वेश्चन में कुछ ऐसा दे दिया जाता है कि भाई नंबर ऑफ चेयर कम से कम पाँच होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर लिख देते x less than equals to five, greater than equals to five.
ठीक है, तो आप लिख देते। लेकिन जब यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि भाई कम से कम पाँच चेयर होनी चाहिए या टेबल इतनी होनी चाहिए, तो आप वो लिख दो। नहीं दिया हुआ है तो फिर आपको इस तरीके से इन दोनों कंस्टेंट को लिख देना है। कंस्टेंट आपके सारे तैयार हो गए। अब रह गया हमारा जेड। जेड हमें क्या करना है, हमें प्रॉफिट देखना है कि प्रॉफिट हमारा मैक्सिमम कहाँ पर हो रहा है और कितना हो रहा है। प्रॉफिट हो रहा है टेबल पर, चेयर पर दो रुपये का हो रहा है और टेबल पर दस रुपये का हो रहा है। इनका ऑर्डर भी ध्यान रखना है आपको। जैसे यहाँ चेयर आपने एक्स लिए, टेबल आपने वाई लिए, तो यहाँ भी चेयर पहले होना चाहिए, टेबल बाद में होना चाहिए। अगर उल्टा लिखा हुआ है तो आप उसके हिसाब से भी चेंज कर देंगे। तो जेड आपका हो गया two x plus ten y, ये हमारा कंस्टेंट बन गया। और कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी तो नहीं है जो मिसिंग हो गई हो, सारी इन्फॉर्मेशन आई थिंक हमने ले ली है और यही आपके कंस्टेंट है, x zero y zero two x plus y less than equals to sixteen, ये हो गया हमारे पास। और यहाँ पर है x less than equals to five, ये भी आ गया। ठीक है, ये सारे के सारे कंस्टेंट हमने लिख दिए और ये क्वेश्चन हमारा हो गया कंप्लीट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिर्फ फॉर्मुलेट करना है तो बस इतना ही छोड़ देना है। अभी हम कुछ बस फॉर्मुलेशन वाले क्वेश्चन करेंगे, बाद में फिर सॉल्यूशन वाले करेंगे, क्योंकि मेन है फॉर्मुलेशन। अगर आपको कंस्ट्रेंट को फॉर्मुलेट करना आ गया तो मेथड, कॉर्नर पॉइंट और आईएसओ प्रॉफिट दो ही मेथड है और दोनों आप बड़े आराम से कर सकते हो, कोई इसमें दिक्कत आएगी नहीं। अब यहाँ पर कहता है कि a small manufacturing firm produces two type of gadget A and B. दो तरीके के गैजेट वो बनाती है, which are first process in the foundry shop and then send to the machine shop for the finishing. पहले फाउंड्री शॉप पे जाता है आइटम, फिर उसके बाद मशीन शॉप पे जाता है। The number of man hours of the labour required in each shop for the production of each unit of A and B, the number of man hours the firm is available per week as a follow. यहाँ पर आपको टेबल ऑलरेडी बनी बनाई दे रखी है। The profit on the sale of a gadget A is rupees thirty per unit as compared with rupees twenty per unit of gadget B. Gadget A पर तीस रुपये का प्रॉफिट होता है और गैजेट बी पर बीस रुपये का प्रॉफिट होता है। तो यानी यहाँ से तो आपको क्लियरली प्रॉफिट आपको समझ में आ गया कि प्रॉफिट फंक्शन हमारा ये, जो आप, अगर आपको लगता है कि भाई प्रॉफिट फंक्शन आपको पहले क्लियर है तो आप पहले वही बना दो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसको लास्ट में लिखना है। तो यहाँ पर thirty x plus twenty y, लेकिन ये एक्स और वाई क्या है ये पहले आप मेंशन कर देना। एक्स यहाँ पर हम गैजेट ए ले रहे हैं और गैजेट बी जो है, इस गैजेट ए को हम एक्स ट्रीट कर रहे हैं और गैजेट बी को हम वाई ट्रीट कर रहे हैं। ठीक है, ये आपको लिख देना है। अब नॉर्मली जैसे हमने पीछे टेबल बनाई थी ना, उसमें हमने जो प्रोडक्शन करा था वो यहाँ पर लिखा था। इसने क्या कर रखा है, ये जो प्रोडक्शन कर रहा है उसने ये यहाँ लिखा हुआ है, तो उससे आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, गैजेट ए यहाँ पर लिखा हुआ है एक्स, ये फाउंड्री शॉप है, तो ये टेन एक्स प्लस में six y less than equals to one thousand, क्योंकि यहाँ पर जो फर्म कैपेसिटी पर वीक है वो इतनी है, इससे ज़्यादा आप काम नहीं कर सकते, इससे ज़्यादा आप काम नहीं कर सकते। तो इक्वेशन क्या बन गई, ten x plus six y less than equals to one thousand, two यहाँ से कॉमन निकल जाएगा। आंसर हमेशा स्टैंडर्ड फॉर्म में ज़रूर छोड़ो आपको, अगर आपको सिर्फ फॉर्मुलेट करना है तो। बुक में कैसे भी दे रखा हो आप स्टैंडर्ड फॉर्म में छोड़ो। और दूसरे में आ जाएगा five x plus four y less than equals to six hundred. यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं निकलेगा, ये इक्वेशन आ जाएगी सेकंड। इसके अलावा जैसे मैंने पहले बताया कि इनविजिबल कंस्ट्रेंट, ये आपको ज़रूर लिखना है, ये गायब ना हो जाए, ठीक है। ये वैसे इनविजिबल है, आप गायब मत कर देना। ये गायब कर दिया तो नंबर भी गायब हो जाएंगे, फिर मत कहना सर क्वेश्चन तो हम ठीक करके आए हैं, बस ये वाला कंस्ट्रेंट भूल गए। तो नंबर मिलेंगे क्या? मिलेंगे, जो आपने बाकी कंस्ट्रेंट बनाए उनके मिल जाएंगे, लेकिन पूरे नहीं मिलेंगे। तो ये हमारा दूसरा क्वेश्चन हो गया, ठीक है। फाइव एक्स प्लस में three y less than equals to five hundred हो गया, और five x plus four y less than equals to six hundred भी आ गया, ये भी आ गया। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन में ये कहता है कि एक फर्म है <coughs> engage in breeding pigs, the pigs are fed on the various product grown on the farm. जो फार्म पर ये प्रोडक्ट उनके प्रोड्यूस होते हैं ना, वो उनको खिलाते हैं। In view of the need of to ensure certain nutrients constitute, call them X Y and Z. ये डाइट प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। It is necessary to buy two additional product say A and B. अब वो कह रहे हैं कि जो तीन सर्टेन न्यूट्रिएंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो आपको उनको खिलाने के लिए आपको दो एडिशनल प्रोडक्ट परचेज करने पड़ते हैं, एक हो गया ए और दूसरा हो गया B. One unit of product A contain thirty six unit of nutrient X and three unit of nutrient Y and twenty unit of nutrient Z. ठीक है, ये आपके पास आ गया कि भाई जो न्यूट्रिएंट एक्स है एक प्रोडक्ट के अंदर, जो आप प्रोडक्ट ए खरीद रहे हो उसके अंदर 36 न्यूट्रिएंट एक्स है, 3 यूनिट न्यूट्रिएंट वाई है और 20 यूनिट न्यूट्रिएंट जेड है। One unit of product B contain 6 unit of nutrient X, 12 unit of nutrient Y and 10 unit of nutrient Z. The minimum requirement of nutrient X, Y and Z is this, this and this. तो एक्स वाई जेड की रिक्वायरमेंट कम से कम इतनी है। Product A cost rupees 20 per unit and product B cost rupees 40 per unit. Formulate the above, uh, linear programming problem to minimize total cost. तो आपको यहाँ पर टोटल कॉस्ट को मिनिमाइज करना है। तो हम ये मान लेते हैं कि जो प्रोडक्ट हम ए बना रहे हैं, वो हम जो प्रोडक्ट ए परचेज कर रहे हैं वो एक्स है और प्रोडक्ट बी जो है वो वाई है। तो हमने यहाँ पर लिया प्रोडक्ट ए हमने परचेज किया एक्स, प्रोडक्ट बी हमने परचेज कर दिया वाई यूनिट। अब ये जो हम प्रोडक्ट ले रहे हैं ये इस किस लिए ले रहे हैं, क्योंकि इनके अंदर कुछ न्यूट्रिएंट्स हैं। वो न्यूट्रिएंट्स क्या क्या हैं? न्यूट्रिएंट्स हैं आपके पास एक्स, न्यूट्रिएंट्स वाई और न्यूट्रिएंट जेड। मैं शॉर्ट में थोड़ा लिख देता हूँ। जब हम प्रोडक्ट ए परचेज करते हैं तो उसके अंदर 36 न्यूट्रिएंट एक्स है और 3 यूनिट न्यूट्रिएंट वाई है, 20 यूनिट न्यूट्रिएंट जेड है। और जब दूसरा हम प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो उसके अंदर 6, 12 और 10, 6, 12 एंड 10।
और जो ये न्यूट्रिएंट्स की क्वांटिटी है ना, ये कम से कम कितनी होनी चाहिए, 108 और 36 और 100। अब ये कम से कम, इसने बोला कि भाई एटलीस्ट मिनिमम, मिनिमम इतना होना चाहिए, इससे ज़्यादा हो जाएगा तो बढ़िया है, बढ़िया है, ठीक है, अच्छा न्यूट्रिएंट और मिलेगा। तो इससे ज़्यादा हो सकता है, इससे कम नहीं करना आपको। तो इससे ज़्यादा हो सकता है तो मतलब आपको साइन यहाँ पर क्या लगाना है, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू। कितना कितना है, 108, ये कितना है जी 36, और ये कितना है, ये है 100। तो अब आपके पास जो कंस्ट्रेंट है वो क्या बन गया, 30। तो कंस्ट्रेंट बनाते हैं तो पहला कंस्ट्रेंट बना हमारे पास थर्टी सिक्स एक्स प्लस में six y greater than equals to one zero eight. Six आप यहाँ से कॉमन निकाल दो, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, यहाँ पर वन रह जाएगा, एटीन सिक्स ज़ा फोर्टी एट। ये बन गया हमारा पहला कंस्ट्रेंट। दूसरा कंस्ट्रेंट बनाएंगे तो आ जाएगा three x plus twelve y, twelve ना twelve y greater than equals to thirty six. यहाँ से आप थ्री कॉमन निकाल दो तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। तीसरा कंस्ट्रेंट बनाएंगे तो twenty x plus ten y greater than equals to hundred, तो यहाँ से टेन कॉमन, ये हो गया तीसरा कंस्ट्रेंट। इसके अलावा फिर हमारे वही इनविजिबल कंस्ट्रेंट। अब ऑब्जेक्टिव फंक्शन जो यहाँ पर मिनिमम कॉस्ट करनी है हमें, तो मिनिमम कॉस्ट करनी है तो यहाँ पर ट्वेंटी पर यूनिट है और यहाँ पर फोर्टी पर यूनिट है। तो आपको मिनिमाइज़ करना है यहाँ पर, जहाँ पर मैक्सिमाइज़ करना हुआ मैक्सिमाइज़ लिख देना, पिछले शायद क्वेश्चन में हमने लिखा नहीं, जहाँ पर मैक्सिमम करना है वो मैक्सिमाइज़ लिख देना, जहाँ मिनिमम करना है वो मिनिमाइज़ कर देना। जेड क्या आ जाएगा, twenty x plus forty y. तो ये कंस्ट्रेंट हो गए और ये इसकी इक्वेशन हो गई। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उस पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम का। तो ये क्वेश्चन अगर हम पूरा सॉल्व करते हैं ना, इसको सॉल्यूशन वॉल्यूशन भी निकालते हैं तो काफ़ी लेंथी हो जाता है, तो वो पूरा क्वेश्चन इसमें से आने के चांस नहीं है। हाँ, इतना आ सकता है कि आपसे इसके कंस्टेंट पूछ लिए जाए, इतना तो पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो इसलिए कर लेना, इसको छोड़ना मत। ज़्यादा क्वेश्चन है भी नहीं इसके, एक दो क्वेश्चन और सारे एक ही तरह, एक ही टाइप के क्वेश्चन होते हैं। तो यहाँ पर कहता है कि एक फैक्ट्री है जो कि लोकेट कर रही है दो प्लेसेस पर, पी और क्यू, दो फैक्ट्री एक्चुअली एक नहीं है, दो फैक्ट्री है पी और क्यू। तो इसमें आपको पहले ना एक डायग्राम बनाना पड़ता है, पी और क्यू, दो फैक्ट्री हो गई। अब इनकी जो कैपेसिटी है वो भी आपको बताई जाएगी, certain commodity deliver to each of the three depot situated at A B and C. और यहाँ से हमें डिलीवर जो करना है ना, तीन जगह डिलीवर करना है, ए बी और सी।
The weekly requirement of the depot are respectively five five and four. इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो पाँच यूनिट है, इसकी रिक्वायरमेंट भी पाँच यूनिट है और इसकी रिक्वायरमेंट भी चार यूनिट है। While the production capacity of the factory at P and Q are eight and six, इसकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो एट है और इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी सिक्स है। इन दोनों का जो टोटल होगा वो हमेशा इनके टोटल के बराबर ही आना चाहिए। Five plus five ten, ten plus fourteen और यहाँ पर भी एट और सिक्स फोर्टीन। तो ये आपके पास तीन डिपोज हो गए, ये दो डिपो हैं पी और क्यू, यहाँ से तीन फैक्ट्री है जहाँ पर आपको सप्लाई करनी है। अब कह रहा है कि जो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है वो आपको ये दे रखी है, तो how many unit should be transported from each factory to each depot in order that the transportation cost is minimum. तो हमें किस तरीके से इसकी ट्रांसपोर्टेशन करनी चाहिए कि जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो मिनिमम आए। तो सबसे पहले तो कंस्ट्रेंट हम बनाते हैं। अब देखिए जब भी आप ट्रांसपोर्टेशन करेंगे यानी कोई सामान इधर से उधर डिलीवर करेंगे तो हम मान लेते हैं कि भाई आपने जो डिपो पी है वहाँ से ए पर जो सामान डिलीवर किया वो किया आपने एक्स यूनिट, ठीक है, और यहाँ पर आपने डिलीवर किया वाई यूनिट। अब क्योंकि आपको लीनियर इनइक्वलिटी यहाँ पर दो वेरिएबल में ही रखनी है, आपको जेड नहीं लेना है, जेड नहीं लेना है, आपको सिर्फ एक्स और वाई में आंसर रखना है। तो इसका मतलब इसके पास टोटल आठ यूनिट था, इसके पास टोटल आठ यूनिट था, उसमें से इसने एक्स यहाँ पर सप्लाई कर दिया, वाई इसने यहाँ पर सप्लाई कर दिया, तो जो इसके पास बच गया उसको यहाँ सप्लाई करेगा, क्योंकि माल तो सारा सप्लाई होना है, तभी इन दोनों का टोटल इन तीनों के बराबर है, यानी सारा सप्लाई करना ही पड़ेगा, अपने पास कुछ नहीं रखना। तो पहले यहाँ पर एक्स हो गया, यहाँ पर वाई हो गया, अब जो बाकी जो बचा, बाकी कितना बचा, आठ में से एक्स इसने यहाँ दे दिया, वाई इसने यहाँ दे दिया, तो बाकी जो बचेगा वो सी के पास चला गया। अब आ जाते हैं हम क्यू पर। अब क्यू कहता है यार एक्स और वाई तो पी ने ले लिए, मैं कैसे लूँ, मैं कैसे डिलीवर करूँ, क्योंकि एक्स और वाई के अलावा जेड तो आप ले नहीं सकते। तो फिर हम यहाँ पर इसको यूज़ ना करके हम ए बी सी को यूज़ करते हैं। ए की जो क्वांटिटी है जो उसको चाहिए वो पाँच यूनिट चाहिए। अब पाँच में से एक्स तो इसे यहाँ से मिल गया, बाकी का ये कहाँ से लेगा, बाकी का ये यहाँ से लेगा। तो यानी इस यहाँ से जो यहाँ सप्लाई जा रही है वो कितनी है, फाइव माइनस एक्स, क्योंकि इसकी कैपेसिटी पाँच थी, एक्स इसको ऑलरेडी यहाँ से मिल गया, तो बाकी जितना हुआ है वो यहाँ से ले लेगा ये। अब सेम ऐसे यहाँ पर इसकी रिक्वायरमेंट थी पाँच, उसमें से वाई इसको यहाँ पर मिल गया, तो यहाँ से ले लेगा ये फाइव माइनस वाई। और यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है, अब यहाँ पर टोटल कितना था इसके पास, यहाँ पर इससे आप ले लो फोर इसका चाहिए, फोर में से इसको यहाँ से मिल गया तो बाकी माइनस कर दो, four minus eight minus x minus y. तो इसके आप ब्रैकेट खोलोगे तो ये माइनस एक्स माइनस वाई तो प्लस के हो जाएंगे, और यहाँ से four minus eight minus four आ जाएगा। इतनी सप्लाई यहाँ से होगी।
तो इस तरीके से आप सप्लाई का चार्ट आपने बना लिया। अब इससे बनाओ पहले कंस्ट्रेंट। जब सप्लाई हम करेंगे तो सप्लाई नेगेटिव कर सकते हो क्या? नेगेटिव सप्लाई कर सकते हो कि आप उसे कुछ नहीं दोगे, उल्टा ले लोगे उससे, तो ऐसा तो करना नहीं है ना। तो सप्लाई या तो ज़ीरो होगी या ज़ीरो से बड़ी होगी। तो जितनी भी सप्लाई है सभी के आगे ग्रेटर देन और इक्वल्स टू ज़ीरो का साइन लगा दो। तो पहली सप्लाई एक्स थी, दूसरी सप्लाई, तीसरी सप्लाई कितनी थी, eight minus x minus y, चौथी हो गई आपके पास फाइव माइनस एक्स, और फिर आ गई आपके पास फाइव माइनस वाई, और उसके बाद लास्ट में आ गई x plus y minus four. तो इस सारी सप्लाई के सामने आपने ग्रेटर देन इक्वल्स टू ज़ीरो का साइन लगा दिया। अब ये तो आपका पहला कंस्ट्रेंट बन गया, इसमें जो इनविजिबल वाले थे ना हमारे वो इसी में आ गए, इसमें अब आपको अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से देखो, अगर मैं एक्स और वाई दोनों को इधर लेके जाता हूँ तो दोनों प्लस हो जाएंगे, यानी ऐसे लिख सकते हैं एट ग्रेटर देन और इक्वल्स टू एक्स प्लस वाई। अब ऐसे भी लिखा छोड़ सकते हो, या फिर आप इसको नॉर्मली हम क्या करते हैं, एक्स वाई को लेफ्ट में लिखते हैं। अगर आप एक्स वाई को लेफ्ट में लिखोगे तो इनइक्वलिटी का साइन चेंज करके फिर आपको लिख देना है। तो ये हो गया आपके पास थर्ड। सेम ऐसे यहाँ पर करो, five greater than equals to x, या फिर कह सकते हो x less than equals to five, ये हो गया आपके पास फोर। यहाँ से आ गया आपके पास five greater than equals to y, तो x less than equals to five, y less than equals to five. यहाँ पर है, यहाँ पर x plus y minus four है, यहाँ फोर को इधर ले आएंगे तो इसमें आपको कुछ और चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये बन गया आपका सिक्स कंस्ट्रेंट। तो कंस्ट्रेंट सारे हमारे बन गए। अब क्या रह गया, ऑब्जेक्टिव फंक्शन रह गया अभी तो और बनाना है। अब वो बनाने के लिए इसने ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपको ये दे रखी है। वो ये कह रहा है कि अगर आप P से A पर भेजते हो ना सप्लाई, तो आपको सिक्सटीन रुपीज़ पे करने होते हैं। P से A पर सप्लाई भेजते हो तो आपको सिक्सटीन रुपीज़ पे करने हैं, यानी P से हम A पर सप्लाई भेज रहे हैं तो हमें सिक्सटीन रुपीज़ पे करने हैं। और सप्लाई हम कितनी भेज रहे हैं, X भेज रहे हैं, तो यहाँ से इन दोनों की जो कॉस्ट है वो कितनी बनेगी, सिक्सटीन इंटू में एक्स प्लस, ऐसे जब आप P से भेज रहे हो B पर तो आपको टेन रुपीज़ पड़ते हैं, तो यहाँ पर कितना भेज रहे हो आप, Y भेज रहे हो, तो ये आ जाएगा टेन वाई प्लस P से जब आप C पर भेज रहे हो तो फिफ्टीन रुपीज़ की कॉस्ट है, तो फिफ्टीन से इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो फिफ्टीन एट ज़ा one twenty minus fifteen x minus fifteen y plus, अब आ जाओ Q पे, Q से जब आप A पर भेज रहे हो तो दस रुपये लगेंगे, तो टेन को इससे मल्टीप्लाई करोगे, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी minus ten x plus यहाँ पर ट्वेल्व है तो ट्वेल्व फाइव ज़ा sixty minus twelve y plus यहाँ पर टेन है तो टेन से मल्टीप्लाई इसको करोगे तो आ जाएगा ten x ten y minus forty. अब इसको कर लेते हैं हम सॉल्व। तो सॉल्व करके हमारे पास क्या बना, जो एक्स वाली टर्म्स हैं, एक्स वाली टर्म्स में देखो कुछ कटता है तो काट दो, ये माइनस टेन एक्स है, ये प्लस टेन एक्स है, ये कैंसिल हो गया। हमारे पास बचा यहाँ से सिक्सटीन एक्स और माइनस फिफ्टीन एक्स और कहीं पर एक्स नहीं है, यानी वन आ गया। वाई वाली टर्म ये टेन है और टेन यहाँ पर तो कुछ नहीं कट रहा, ये टेन वाई ये भी प्लस में, तो टेन ये और टेन ये ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन फाइव आ गया और five minus twelve minus seven आ गया। और इसके अलावा जो नंबर्स हैं हमारे पास वन ट्वेंटी है, one twenty plus fifty one seventy हो गया, वन सेवेंटी प्लस सिक्सटी यानी टू थर्टी माइनस फोर्टी यानी वन नाइन्टी। तो ये बन गया हमारा इसका जेड। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप कंप्लीट कर सकते हो। आगे इसमें सॉल्व कुछ नहीं करना, बस फॉर्मुलेट करना था, फॉर्मुलेट हमने कर दिया। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें कहता है कि company has two group of inspector namely group A and group B. एक कंपनी में दो ग्रुप हैं इंस्पेक्टर्स के, एक, एक ए है और एक बी है। Who are assign to do a quality inspection work, जिनको हमने असाइन कर रखा है कि वो इंस्पेक्शन वर्क करेंगे कि क्वालिटी ठीक आ रही है या नहीं आ रही है। It is required that at least 1800 pieces are inspected for 8 hour day. जो वो 8 घंटे का जो दिन है उसके अंदर कह रहा है कि भाई कम से कम आपको 1800 पीसेस इंस्पेक्ट करने ही हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं लेकिन 1800 तो करने ही है। It is known that inspector of group A can check pieces at the rate of 25 per hour. जो ग्रुप ए के इंस्पेक्टर हैं वो एक घंटे के अंदर लगभग लगभग 25 पीसेस चेक कर लेते हैं with an accuracy of 98%। और उसकी जो एक्यूरेसी 100% नहीं है, यानी कुछ 2% ऐसा भी है कि वो गलत चेक कर लेते हैं, 98% की एक्यूरेसी है। While inspector of group B can check at the rate of 15 pieces per hour with an accuracy of 95%. जो ग्रुप बी के इंस्पेक्टर हैं उनकी जो स्पीड है ना चेकिंग करने की वो भी कम है और एक्यूरेसी भी कम है, एक्यूरेसी उनकी 95% है। The inspector of group A and B are paid rupees forty and rupees thirty per hour respectively to do the work. जो ग्रुप ए और ग्रुप बी के इंस्पेक्टर हैं उनको चालीस रुपये और तीस रुपये मिलते हैं पर आवर काम करने के। Each time an error is caused by the any inspector it cost a loss of rupees twenty to the company. अगर, अ, वो कुछ, अ, इनएक्यूरेसी करते हैं, मतलब गलत चेकिंग करते हैं, तो उसकी जो कॉस्ट है कंपनी को बियर करनी पड़ती है ट्वेंटी रुपीज़ के हिसाब से। The company has eight inspector in group A, ten in in group B. The company want to determine the optimal assignment of inspector to minimise total inspection cost. तो कंपनी को जो नंबर ऑफ इंस्पेक्टर है वो कितने असाइन करने चाहिए कि जो उसे जो कॉस्ट है वो मिनिमम पड़े। तो हम मान लेते हैं कि जो ग्रुप ए के जो इंस्पेक्टर हैं वो मान लिए हमने कि एक्स असाइन कर लिए, ग्रुप बी के इंस्पेक्टर हमने वाई असाइन कर लिए। तो अब ग्रुप ए के अंदर आपके पास टोटल आठ इंस्पेक्टर हैं और ग्रुप बी के अंदर दस इंस्पेक्टर हैं। तो पहला कंस्ट्रेंट तो आपका ये बन गया कि एक्स की जो वैल्यू है आठ से ज़्यादा नहीं हो सकती और वाई की वैल्यू जो है वो दस से ज़्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, एक कंस्ट्रेंट ये आ गया हमारा और एक कंस्ट्रेंट ये आ गया। <coughs> उसके बाद फिर आगे चलते हैं। अब ये कहता है कि जो काम करते हैं वो काम जब करेंगे तो इंस्पेक्शन जो कर रहे हैं ना वो 1800 पीसीस का इंस्पेक्शन एक दिन के अंदर होना चाहिए। तो 1800 पीसीस का इंस्पेक्शन कम से कम होना चाहिए। हमारे पास जो इंस्पेक्टर है वो एक्स इंस्पेक्टर हमने काम पे लगा दिए। अब वो काम कितने देर तक करेंगे, वो काम कर रहे हैं हमारे पास एक घंटे के अंदर वो 25 पीसीस चेक कर रहे हैं और एक्स इंस्पेक्टर काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब 25x इतने पीसीस चेक हो गए, प्लस जो दूसरे इंस्पेक्टर हैं ग्रुप बी के इंस्पेक्टर हैं कितने वाई हैं हमारे पास, और ये घंटे में कितने पीसीस चेक कर रहे हैं, पंद्रह पीसीस चेक कर रहे हैं, तो प्लस में पंद्रह। और दिन जो है हमारे पास कितना, आठ घंटे का दिन है, तो आठ से इसको और मल्टीप्लाई कर दो, और यहाँ से जो क्वांटिटी आपके पास आएगी वो क्वांटिटी आएगी ग्रेटर देन और इक्वल्स टू एटीन हंड्रेड, कि कम से कम इतने तो होने चाहिए। तो एट यहाँ से कॉमन निकाल दो, तो यहाँ आपके पास बचा twenty five x plus fifteen y. आठ से अगर मैं इसको डिवाइड करूँ तो ये हो जाएगा एट टू ज़ा सिक्सटीन, दो बचेंगे, एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट फाइव ज़ा फोर्टी, पाँच और कॉमन निकाल दो, पाँच चौक बीस, पाँच पंजे पच्चीस, तो फाइव एक्स प्लस में three y greater than equals to forty five. ये बन गया हमारा इसका पहला कंस्टेंट। अब इसके अलावा जो इनविजिबल कंस्ट्रेंट है हमारा, x की जो वैल्यू है greater than equals to zero, y greater than equals to zero, ये आ गई। ये थर्ड कंस्ट्रेंट आ गया, और ये फर्स्ट था, ये सेकंड था, ये थर्ड हो गया, और ये हो गया हमारा फोर्थ। तो कंस्ट्रेंट तो हमारे सारे बन गए। अब अब हम बात करते हैं इसके z की। Z मतलब जो इसकी जो कॉस्ट पड़ रही है कंपनी को, ये जो काम करवा रही है कंपनी, इसकी कॉस्ट उसे कितनी पड़ रही है। तो कंपनी ने कहा कि भाई वो चालीस रुपये और तीस रुपये पर आवर के हिसाब से ग्रुप ए और ग्रुप बी के इंस्पेक्टर को देगी। तो मैं पहले ग्रुप ए की कॉस्ट निकाल लेता हूँ। अगर ग्रुप ए के इंस्पेक्टर काम कर रहे हैं तो उनको कितना, कंपनी को कितना खर्चा पड़ रहा है। तो कंपनी कह रही है भाई पर आवर के हिसाब से हम चालीस रुपये तो आपको देंगे देंगे, अब इसके अलावा कंपनी को और क्या कॉस्ट पड़ रही है, वो कम, इसमें क्वेश्चन में दिया गया है कि अगर वो कोई गलती करते हैं तो उसका बीस रुपये के हिसाब से कंपनी को बियर करना है। तो जब उन्होंने 25 पीसेस चेक करे, जो ग्रुप ए के इंस्पेक्टर है वो एक घंटे में 25 पीसेस चेक कर रहे हैं, ठीक है, तो 25 पीसेस के हिसाब से वहाँ पर जो इनएक्यूरेसी है वो कितनी है उसकी, दो परसेंट है। तो दो परसेंट को मैं जीरो पॉइंट जीरो टू लिख दूँ, और इस पर कंपनी को जो कॉस्ट बियर करनी पड़ रही है वो ट्वेंटी रुपीज़ की कॉस्ट बियर करनी पड़ रही है। तो ये जो ग्रुप ए के जो इंस्पेक्टर हैं, जो एक्स इंस्पेक्टर है, उनके लिए कंपनी को इतना खर्चा लगेगा, उनको देने के लिए इतना खर्चा लगेगा। तो चालीस रुपये तो ये हो गया, प्लस यहाँ से देखो पच्चीस दूनी पचास, पाँच सौ, और पाँच सौ दूनी हज़ार, मतलब दस रुपये ही हो गया। तो टोटल हो गया आपके पास तो पचास। और कॉस्ट बी के लिए कितनी पड़ेगी, बी के लिए कह रहा है भाई थर्टी रुपीज़ होगी, और वो कितने पीसेस चेक कर रहे हैं, पंद्रह पीसेस चेक कर रहे हैं इनटू में, और इनएक्यूरेसी उनकी है ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट, और पाँच परसेंट मतलब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, यहाँ भी खर्चा तो बीस रुपये पड़ेगा कंपनी को। तो ये कितना हो जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो बीस पंचे सौ, हज़ार हो गया, मतलब यहाँ पर पड़ेगा पंद्रह रुपये की कॉस्ट यहाँ पड़ेगी, यानी पैंतालीस रुपये। तो अब ये जो काम कर रहे हैं ना, ये काम कितने घंटे कर रहे हैं दिन में, आठ घंटे का दिन है, तो आठ घंटे तक ये काम कर रहे हैं। तो ये जो निकली ना कॉस्ट, ये एक घंटे की निकली है। एक घंटे में उसको इतना मिलता है और एक घंटे में वो इतने पीसेस चेक करते हैं, इनएक्यूरेसी इतनी है, बीस रुपये की कॉस्ट पड़ती पड़ती है कंपनी को। तो एक घंटे में कंपनी जो है पचास रुपये कॉस्ट ए जो, कॉस्ट ए के जो इंस्पेक्टर है उनके लिए कंपनी को पचास रुपये करने पड़ते हैं पे, और इसके लिए फोर्टी फाइव करने पड़ते हैं। अब यहाँ पर ये काम कर रहे हैं आठ दिन, आठ घंटे तक, तो मतलब जेड कितना बनेगा, फिफ्टी इंटू में eight x plus forty five into में एट वाई। तो एट फाइव ज़ा फोर्टी यानी फोर हंड्रेड एक्स प्लस में एट फाइव ज़ा फोर्टी और एट फोर ज़ा थर्टी टू और थर्टी सिक्स, तो जेड बन गया हमारे पास फोर हंड्रेड एक्स प्लस में थ्री सिक्सटी वाई। ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से जो इक्वेशन थी वो हमने फॉर्मुलेट करनी तो सीख ली कि भाई फॉर्मुलेट आप कैसे कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इनके सॉल्यूशन की। सॉल्यूशन आपको किस तरीके से करने हैं। सॉल्यूशन करने के लिए सबसे पहला काम तो वही है कि फॉर्मुलेट तो आपको करना ही करना पड़ेगा, बिना फॉर्मुलेशन के तो हम सॉल्व करेंगे क्या। तो पहले आप इसको फॉर्मुलेट करो जैसे हमने अभी सीखा है। तो अब यहाँ पर जो आपको कंडीशन दे रखी है उस कंडीशन में कहता है कि भाई एक यंग मैन है जो कि एक राइड कर रहा है मोटरसाइकिल पर एट 25 किलोमीटर पर आवर। इसकी जो स्पीड है वो 25 किलोमीटर पर आवर है। He has to spend rupees, ये स्पीड है, ये इसकी स्पीड है और टू रुपीज़ पर किलोमीटर पर किलोमीटर आवर की उसकी कॉस्ट पड़ती है पेट्रोल की। मतलब if he ride at a faster speed of forty kilometre per hour, अगर वो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से राइड करता है तो जो पेट्रोल की कॉस्ट है वो पाँच रुपये पर किलोमीटर बढ़ जाएगी। स्पीड बढ़ाओगे, स्पीड के मज़े लोगे तो भैया पैसे भी खर्च करने पड़ेंगे, सीधी सी बात। He has rupees hundred to spend on petrol, उसके पास सिर्फ सौ रुपये हैं, पापा ने सौ रुपये दिए हैं, बेटा सौ रुपये से ज़्यादा ना पेट्रोल भरवाना नहीं है, नहीं तो पिटाई लगेगी। तो सौ रुपये से ज़्यादा पेट्रोल वो नहीं भरवा सकता, है ही नहीं उसके पास। And wishes to find the maximum distance he can travel within one hour, और जो टाइम है उसके पास वो एक घंटे का टाइम है, उस एक घंटे के टाइम में ही उसको मैक्सिमम डिस्टेंस कवर करना है। अब इसको आप एक्सप्रेस करो Linear Programming में और फिर इसको सॉल्व करो। तो हम ये मान लेते हैं, यहाँ पर देखो दो तरीके की स्पीड दे रखी है, एक बार वो चल रहा है 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से और एक बार चल रहा है वो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। तो यहाँ पर हम ये मान के चल लेते हैं कि जो इस स्पीड से जब वो चल रहा है तो वो डिस्टेंस कवर कर रहा है x. Let distance covered by 25 kilometre per hour speed be x. और जो दूसरी उसकी स्पीड है उससे डिस्टेंस कवर कर रहा है 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर कर रहा है डिस्टेंस वाई। तो इसके हिसाब से जो टाइम दोनों में लगा वो कितना लगा, पहली वाली की जो कंडीशन है उसमें टाइम लग गया, टाइम का फार्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस है एक्स, स्पीड है आपके पास ये, यानी एक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव, और जो दूसरा टाइम है ये आ जाएगा वाई अपॉन फोर्टी। तो इस पहले वाले में इतना टाइम लग रहा है, दूसरे वाले में इतना टाइम लग रहा है, टाइम आवर्स में लगेगा। और जो टोटल उसके पास टाइम है वो सिर्फ एक घंटा उसके पास है, वन आवर उसके पास है, उसमें मैक्सिमम डिस्टेंस कवर करना है। यानी यहाँ से इक्वेशन बन गई हमारे पास x upon twenty five y upon forty less than equals to one, एक घंटे से ज़्यादा नहीं है। इक्वेशन को सिंप्लीफाई करने के लिए एलसीएम ले लेते हैं, ट्वेंटी फाइव और फोर्टी का एलसीएम लेंगे तो आई थिंक टू हंड्रेड हो जाएगा, पच्चीस अट्ठे दो सौ, यहाँ पर पाँच पे चला जाएगा। तो इसको उधर लेके जाएंगे तो पहला कंस्टेंट आपका ये बन गया एट एक्स प्लस में five y less than equals to two hundred, ये पहला कंस्टेंट आ गया। अब बात करते हैं हम इसकी कॉस्ट की। जो कॉस्ट है आपके पास वो कितनी है, जब वो एक्स किलोमीटर, एक्स किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर रहा है, इस वाली स्पीड से कवर कर रहा है, तो वहाँ पर उसको कॉस्ट पड़ रही है रुपीज़ टू पर किलोमीटर, यानी एक किलोमीटर के दो रुपये। तो एक्स किलोमीटर के हो गए दो एक्स, तो दो एक्स हो गया यहाँ पर। और जो दूसरी वाली स्पीड है उससे वो जा रहा है वाई किलोमीटर और उसमें खर्चा पड़ता है उसको पाँच रुपये का, यानी फाइव वाई हो गया।
और जो दोनों खर्चे हैं उसके मिलाकर पापा ने कितने पैसे दिए? सौ रुपये दिए बस। सौ रुपये से ज़्यादा खर्च नहीं करना। तो less than equals to hundred ये हो गया दूसरा कंस्ट्रेंट। अब इसके अलावा जो x है ग्रेटर देन ज़ीरो, जो इनविजिबल कंस्ट्रेंट हो तो है हमारा, वो यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पर z क्या है? Z है यहाँ पर मैक्सिमम डिस्टेंस। डिस्टेंस कितना है? डिस्टेंस x है और y है, तो इन दोनों का जो सम है उसको करना है आपको मैक्सिमाइज। तो ये हमारे कंस्ट्रेंट है। अब इनका हमें करना सॉल्यूशन यूजिंग, पहले हम करते हैं यहाँ पर कॉर्नर पॉइंट मेथड में, इसमें लिखा कुछ नहीं है वैसे। पहले दो क्वेश्चन हम कॉर्नर पॉइंट से करेंगे, फिर अगले दो question ISO profit and cost से करेंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, इक्वेशन बनानी है। जब आप इक्वेशन बनाओगे, यहाँ पर लाइंस बनाओगे, तो लाइंस बनाने के लिए आपको इक्वेशंस यूज़ करनी है। आपको यहाँ ग्रेटर और लेस नहीं यूज़ करना है। आप यहाँ पर जब लाइन बनाओगे तो आपको लेना है eight x plus five y equals to two hundred, ठीक है, क्योंकि लाइन हम इक्वल्स टू की बनाते हैं। तो कैसे बनाएंगे, जैसे पहले वाली है, इसमें मैं आपको थोड़ा डिटेल में समझा दूं, बाकी तो फिर आप डायरेक्ट कर लेंगे हम। जैसे हम टेबल बनाते थे छोटी क्लासेस में, तो आप अब बनाना चाहो बना सकते हो, छोड़ना चाहो छोड़ सकते हो, मर्जी आपकी है। एक बार x को ज़ीरो पुट कर दो। अगर x को हम ज़ीरो पुट करते हैं तो y की वैल्यू निकालेंगे, फाइव से x को डिवाइड कर देंगे तो फोर्टी आ जाएगी। ऐसे हम y को ज़ीरो करते हैं, y को ज़ीरो करा तो हमने एट को इधर लाया और एट को इधर लाए तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास ट्वेंटी फाइव। तो आपके पास दो पॉइंट आ गए, एक तो आ गया जीरो फोर्टी, तो जीरो फोर्टी हो गया हमारे पास, इधर मान लेते हैं आप तो ग्राफ पे बनाओगे तो प्रॉपरली मार्क करके टेन टेन का गैप ले लिया, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव ज़ीरो, एक आपके पास लाइन आ गई ये वाली। इस लाइन में ये एरो वेरो सब में डालनी है आपको, और ये लाइन दिखा देना किसकी आपने खींची है, एट एक्स प्लस में five y equals to two hundred. अब जो दूसरी लाइन है ये वाली है, ऐसे ही आप करेंगे। अब ये जो टेबल है आप बना के दिखाओ मत दिखाओ, उसका कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस सही होनी चाहिए। अगर x को हम जीरो करते हैं तो y की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी, तो ये तो और नीचे आ गया। और y को ज़ीरो करते हैं तो x की वैल्यू आएगी फिफ्टी, ये इधर चला गया, इसकी लाइन ऐसे आ गई। अब ये लाइन आप लिख दो किसकी है, टू एक्स प्लस में five y equals to hundred. ये जो दोनों लाइन होती है एक्स जीरो और वाई जीरो, ये आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। ये वाली जो लाइन होती है ये एक्स इक्वल्स टू ज़ीरो के लिए होती है और ये वाली लाइन होती है वाई इक्वल्स टू ज़ीरो के लिए, बस यहाँ पर ये मेंशन कर देना।
अब उसके बाद हमें यहाँ पर इसका एक कॉमन रीजन फाइंड करना है। अब कॉमन रीजन फाइंड करने के लिए हम एक टेक्निक यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं पॉइंट टेस्ट। मतलब हम इस ग्राफ में कोई भी एक पॉइंट ले सकते हैं, कहीं से भी पॉइंट आप ले सकते हैं, लेकिन कन्वीनियंस के लिए हम क्या करते हैं, हम इसको ओरिजिन को चूज़ करते हैं, क्योंकि इससे सॉल्व करना आसान होता है। एक्स भी जीरो है, वाई भी जीरो है, तो ईजिली सॉल्व हो जाता है। तो जो पहले वाली इक्वेशन है, ये वाली, इसके अंदर जब हम जीरो जीरो पुट करके देखते हैं तो हम ये देखेंगे भाई सिचुएशन हमारी ट्रू आ रही है या फॉल्स आ रही है। अगर मैं यहाँ जीरो पुट करता हूँ, यहाँ जीरो करता हूँ, तो ये आएगा zero less than equals to two hundred, तो इसका मतलब ये ट्रू आ रहा है। तो ट्रू आने का मतलब क्या होता है कि जो पॉइंट आपने इसमें पुट किया है उस वो उसके सॉल्यूशन का एक पार्ट होगा। तो अगर हम इस लाइन के हिसाब से देखें, ये पहली लाइन यही थी ना, इस लाइन के हिसाब से देखें तो ओरिजिन इसमें इस तरफ आ रहा है, ओरिजिन इस तरफ आ रहा है, तो मतलब इसका जो शेडेड पोर्शन होगा वो आपको इस तरफ शेड करना है, ठीक है, आपको ये इस साइड में शेड करना है, अभी बाद में फाइनल कर देंगे। ऐसे ही पर दूसरे में आप देखोगे ना तो यहाँ भी ट्रू आ रहा है, ये स्टेटमेंट ट्रू आ रही है क्योंकि जीरो हंड्रेड से छोटा होता है, तो इसका मतलब इसका भी सॉल्यूशन ओरिजिन की तरफ ही होगा। तो दोनों का जो कॉमन सॉल्यूशन है, उसके अलावा इसका आपको करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर ग्रेटर है, यहाँ भी ग्रेटर है, तो इसमें जब हम ग्रेटर वैल्यू लेंगे तो इसके राइट में सॉल्यूशन होता है और इसमें ऊपर की साइड होता है, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका आंसर आएगा। तो अब यहाँ पर दोनों में सॉल्यूशन जो है नीचे की तरफ आ रहा है, तो दोनों का कॉमन सॉल्यूशन है ना वो ये वाला पार्ट बनता है। इधर नहीं जा सकते क्योंकि इससे इधर हो जाएगा, इधर नहीं जा सकते क्योंकि इस लाइन से इधर हो जाएगा, तो ये हमारा कॉमन पार्ट बनेगा। और इस इन दोनों लाइनों से इधर नहीं जाना है आपको, इन बॉर्डर लाइन को क्रॉस नहीं करना है, जो रेड लाइन ड्रॉ कर रखी है ना इसको क्रॉस नहीं करना है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में अपने आंसर को रखना है। अब आपके पास ये कॉर्नर पॉइंट आ गया, एक ये कॉर्नर पॉइंट आ गया, एक ये आ गया और एक ये आ गया, चार कॉर्नर पॉइंट हो गए। उसमें से ट्वेंटी फाइव जीरो तो आपके पास ये है, ये जीरो जीरो हो गया, ये जीरो ट्वेंटी हो गया। ये वाला पॉइंट आप निकालोगे कैसे, ये दोनों लाइनें जहाँ इंटरसेक्ट कर रही हैं, आप ग्राफ से देख के निकाल सकते हो, ग्राफ से अगर आपको ईजिली पता चल जाए, अगर आपको वहाँ से पता नहीं चलता तो आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हो। सॉल्व करने के लिए आप वर्बल मेथड यूज़ करो, आप एलिमिनेशन यूज़ करो, आप कुछ भी मेथड यूज़ करो, पॉइंट सही आना चाहिए। अब जैसे यहाँ पर आप वर्बल मेथड एलिमिनेशन यूज़ करोगे तो फाइव वाई से फाइव वाई दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो एट माइनस टू करेंगे सिक्स एक्स बना, और यहाँ पर टू हंड्रेड में से हंड्रेड करेंगे तो हंड्रेड आ गया, टू से डिवाइड किया तो एक्स की वैल्यू आ गई फिफ्टी अपॉन थ्री। तो x की वैल्यू फिफ्टी अपॉन थ्री है। ऐसे ही फिर इस वैल्यू को आप इन दोनों में से किसी भी एक इक्वेशन में रख के निकालोगे तो y की वैल्यू आ रही है फोर्टी और फोर्टी अपॉन थ्री, तो ये पॉइंट बना हमारा fifty upon three and forty upon three, point आ गया। अब उसके बाद आपको कॉर्नर पॉइंट मेथड यूज़ करना है, तो आपको लिखना है कैसे, आपको यहाँ लिखना है कॉर्नर पॉइंट और यहाँ लिख लेना आप z। Z कितना था हमारा x plus y, corner point आपका एक तो ज़ीरो ज़ीरो है और ट्वेंटी फाइव ज़ीरो है ज़ीरो ट्वेंटी और जो बीच में आया हमारे पास fifty upon three and forty upon three. अब इन वैल्यूज़ को यहाँ पर डालोगे तो आंसर यहाँ से ज़ीरो आएगा, यहाँ से ट्वेंटी फाइव, यहाँ से ट्वेंटी, यहाँ पर इन दोनों को ऐड करोगे तो थर्टी। तो मैक्सिमम डिस्टेंस हमारा यही आ रहा है। तो ये कह रहा है कि जो पहला वाला डिस्टेंस है ये 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वो होगा 50 अपॉन थ्री किलोमीटर और दूसरे वाले से करेगा 40 अपॉन में थ्री किलोमीटर। तो ये आपका फाइनल आंसर बनता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि ये डाइट प्रॉब्लम आ गई हमारे पास। अब इसमें कहता है कि diet is to contain at least 80 unit of vitamin A and 100 unit of vitamin 100 unit of minerals. Two food F1 and F2 are available. Food F1 cost rupees 4 and food F2 cost rupees this. तो वही आप टेबल बना लो इधर में दो तरीके के फूड हैं आपके पास, फूड F1 है, फूड F2 है। अब उसमें आपको चाहिए क्या क्या चाहिए, एक तो विटामिन ए उसके अंदर होना चाहिए और एक मिनरल्स उसके अंदर होने चाहिए, ठीक है, दो चीज़ उसके अंदर होनी चाहिए। और कॉस्ट इसकी पड़ रही है rupees four per unit and cost rupees six per unit, तो ये बनेगा आपका जेड। और करना क्या है, इसका मिनिमाइज़ करना है, तो यहाँ लिख देना आप मिनिमाइज़। डाइट प्रॉब्लम में मिनिमाइज़ ही करना होगा कि भाई आपको जो कॉस्ट पड़ रही है ना वो मिनिमम कितने पैसे खर्च करने पड़ेंगे। तो जेड बन गया आपका फोर एक्स प्लस में सिक्स वाई। अब ये कह रहा है कि one unit of food F one contain three unit of vitamin A, four unit of minerals and one unit of F two contain six unit of vitamin A, three unit of minerals. Formulate this linear programming problem and find graphically the minimum cost for the diet. मतलब फॉर्मुलेट भी करना है और फिर फाइंड भी करना है। अब विटामिन और मिनरल हमारे पास है कितना, तो विटामिन कह रहा है कि कम से कम इतना होना चाहिए, मिनरल कम से कम इतना होना, होना चाहिए, यानी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 80 और ग्रेटर देन इक्वल्स टू 100। तो बन गया हमारे कंस्ट्रेंट। पहला कंस्ट्रेंट आया थ्री एक्स प्लस में six y greater than equals to eighty, तो कॉमन निकाल दो टू, थ्री नहीं निकलेगा कॉमन, छोड़ो भाई, ये पहला कंस्ट्रेंट आ गया। उसके बाद फिर दूसरा कंस्ट्रेंट बनाएंगे फोर एक्स प्लस में three y greater than equals to hundred. इसके अलावा जो इनविजिबल कंस्ट्रेंट है दोनों को इकट्ठा करके भी ऐसे भी लिख सकते हो आप। जेड ऑलरेडी आपके पास आ ही चुका है, ग्राफ बनाओ। देखो एक्स को अगर जीरो करोगे यहाँ पर तो वाई की वैल्यू आ जाएगी एट्टी अपॉन सिक्स यानी फोर्टी अपॉन थ्री। अब फोर्टी अपॉन थ्री का मतलब हो जाएगा थर्टीन पॉइंट समथिंग। तो आइडिया से मैं अभी ले ले रहा हूँ, आप तो ग्राफ में बनाओगे तो सही से ले लेंगे। और x को ज़ीरो करते हैं, वाई को ज़ीरो करते हैं तो x की वैल्यू आएगी एट्टी अपॉन थ्री।
ये लाइन आ गई। दूसरी लाइन ड्रॉ करते हैं यहाँ से, x को ज़ीरो करते हैं तो y आ जाएगा हंड्रेड अपॉन थ्री, और y ज़ीरो करते हैं तो x की वैल्यू आएगी ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव इससे थोड़ा सा पहले ही आएगी, तो ये दूसरी लाइन हमारी ये आ गई। ठीक है, ये पॉइंट आएगा इसका इंटरसेक्शन पॉइंट, तो इसको भी निकाल लेते हैं। इसको जब आप दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे ना, तो सॉल्व करके जो इंटरसेक्शन पॉइंट आ रहा हमारा, ये आ रहा है twenty four and four by three. ये मैं निकाल नहीं रहा हूँ, अब आप ये खुद निकाल लेना। तरीका मैंने बता दिया है, या तो ग्राफ से निकालो या फिर इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके एलिमिनेशन मेथड लगा देना। इसको टू से मल्टीप्लाई करके ये कैंसिल हो जाएगा, एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, फिर वाई की निकल जाएगी। अब हमारे पास अब कौन उस आ, हम आते हैं फिजिबल रीजन पर कि हमारा शेडेड पोर्शन क्या बनेगा। तो यहाँ पर जब आप ज़ीरो ज़ीरो पुट करोगे, पहले वाली में ज़ीरो ज़ीरो अगर आप पुट करोगे तो ये आएगा zero greater than equals to eighty, मतलब ये फॉल्स स्टेटमेंट आ रही है क्योंकि ज़ीरो तो इससे छोटा होता है। यहाँ पर आ रहा है zero greater than equals to hundred, तो ये भी फॉल्स आ रहा है। तो इसका मतलब फॉल्स आने का मतलब है कि जो पॉइंट आपने टेस्ट किया है ना यहाँ पर, वो ज़ीरो ज़ीरो यानी ये पॉइंट हमने टेस्ट किया था, तो ये सॉल्यूशन का पार्ट नहीं होगा, यानी इसके दूसरी तरफ आपको शेड करना है। तो शेड हमें कहाँ पर करना है, शेड हमें करना है इधर, ये वाला हिस्सा हमारा शेडेड पोर्शन आएगा। अब इसमें कॉर्नर पॉइंट हमारे पास क्या क्या बन रहे हैं, एक ये बनेगा, एक ये बनेगा और एक ये बनेगा। तो कॉर्नर पॉइंट आ गए, जेड आ गया। तो कॉर्नर पॉइंट है एक तो हमारे पास ज़ीरो और हंड्रेड बाई थ्री, दूसरा है twenty four and four by three, और नीचे हमारे पास eighty upon three and zero. In values को जेड में डालेंगे तो जेड में जब डालोगे तो आपके पास जो वैल्यू आ रही है एटी अपॉन थ्री, पहले पॉइंट है हमारे पास ज़ीरो और हंड्रेड अपॉन थ्री, इस पर वैल्यू आ रही है टू हंड्रेड, और twenty four and four by three इस पर वैल्यू आ रही है वन ज़ीरो फोर, और एटी अपॉन थ्री इस पर वैल्यू आ रही है one zero six point point six six. ठीक है, अब इसमें से आपको चाहिए मिनिमम, तो मिनिमम वैल्यू ये है हमारी। अब जो बाउंडेड केस वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें हमारा सॉल्यूशन निकल जाता है यहीं पर ही, लेकिन जब आप अनबाउंडेड वाले केसेस करोगे तो इसमें आपको एक काम और करना होता है, क्योंकि ये रीजन अनबाउंडेड है, हमें चेक करना पड़ता है कि ये जो सॉल्यूशन निकल रहा है ये सॉल्यूशन पॉसिबल है या नहीं है। अब ये चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक आपको यहाँ पर इनइक्वलिटी ड्रॉ करनी पड़ेगी। We draw an inequality फॉर क्या इक्वेशन लेंगे, जो z की इक्वेशन थी फोर एक्स प्लस में सिक्स वाई, ये लिखनी है आपको, लेस देन, मिनिमम पूछ रहा है तो लेस देन लगा दिया हमने, और जो मिनिमम वैल्यू आपकी निकली है 104। इसकी लाइन आप ड्रॉ करके देखेंगे कि ये कहाँ से पास कर रही है। अब इसको जब आप ड्रॉ करोगे यहाँ पर तो देखो जिस पॉइंट पर आपकी वैल्यू निकली है ना 24 एंड फोर बाई थ्री, एक पॉइंट तो वो होगा ही होगा, यहाँ से तो लाइन पास करेगी ही करेगी। हमें एक दूसरा पॉइंट और चाहिए पता लगाने के लाइन कहाँ से पास कर रही है, तो उसके लिए मैं अगर y को 0 रख लेता हूँ तो x की वैल्यू निकालते हैं 104 अपॉन में 4। अब 104 अपॉन में 4 का मतलब हो गया फोर टू जा एट, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, यानी 26 आएगी, x की वैल्यू 26 आएगी। अब x की वैल्यू 26 जो है ना इन दोनों के बीच में ही कहीं होगी, क्योंकि जो 80 अपॉन में 3 अगर आप करोगे तो 27 से थोड़ा सा पहले होता है, तो आप ग्राफ में करोगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि कहाँ पर होगा। तो 26 जो है ना इनके बीच में कहीं होगा, मैं यहीं पर ले लेता हूँ। तो अब यहाँ एक पॉइंट तो ये हो गया और एक पॉइंट ये हो गया, इन दोनों को आप ज्वाइन करो और डॉटेड लाइन ड्रॉ करते हुए जाओ। अब आप ये देखो कि ये जो लाइन है ये शेडेड पोर्शन को पास करती है या नहीं करती है, तो नहीं कर रही ना, सिर्फ ये इस पॉइंट से पास कर रही है, शेडेड पोर्शन से पास नहीं कर रही है। अगर ऐसा होगा तो हमारा सॉल्यूशन इसमें होगा पॉसिबल। तो यहाँ दिखा देंगे आप, अ, फोर एक्स प्लस में सिक्स वाई, इसकी हमें इक्वेशन ड्रॉ करनी है which has no common point, no common point in feasible region. अगर कुछ भी कॉमन पॉइंट आ जाता तो सॉल्यूशन नहीं होता पॉसिबल, फिर हम लिख देते देयर इज नो सॉल्यूशन। अभी हम लिख देंगे yes the minimum value is, minimum value is rupees 104 at 24 and four by three, यानी जो फूड एफ वन है वो इतना होना चाहिए, फूड एफ टू जो है वो इतना होना चाहिए। अब दो क्वेश्चन हमने उससे करे, अब दो क्वेश्चन करते हैं हम I S O profit and cost method से। अब पहले, पहला काम तो कॉर्नर पॉइंट निकालने तक का काम सारा सेम होता है, कंस्ट्रेंट बनाने। अब कंस्ट्रेंट यहाँ पर बनाओगे, म-, कहता है कि merchant plan to sell two type of personal computer, a desktop model and portable model that will cost rupees twenty five hundred, twenty five thousand and forty thousand respectively. मतलब डेस्कटॉप मॉडल उसको एक इतने का पड़ता है और पोर्टेबल मॉडल इतने का पड़ता है। He estimate that the total monthly demand of computer will not exceed 250।
तो टोटल डिमांड है उसकी वो 250 से ज़्यादा नहीं होगी। Determine the number of unit of each type of computer which the merchant should stock to get maximum profit. तो उसको कितना स्टॉक रखना चाहिए ताकि उसको मैक्सिमम प्रॉफिट मिल सके। If it does not want to invest more than rupees seventy lakh, अगर वो 70 लाख से ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहता, and his profit on the desktop model is this and on portable model is this, तो make an LPP and solving it using ISO profit and ISO cost method. तो हमें क्या करना है, हमने मान लिया कि जो डेस्कटॉप मॉडल है वो एक्स यूनिट है हमारे पास और जो पोर्टेबल मॉडल है वो वाई यूनिट है। अब इसने कहा कि भाई दोनों का जो टोटल डिमांड है वो इससे ज़्यादा नहीं होती है। जब डिमांड इससे ज़्यादा नहीं होती है तो रख के क्या करेगा वो, तो यहाँ पर क्या करना है आपको, x plus y less than equals to two fifty, एक कंस्ट्रेंट तो ये आ गया। जब वो डेस्कटॉप मॉडल खरीदता है तो उसको एक मॉडल पड़ता है पच्चीस हज़ार का। अब क्योंकि वो एक्स मॉडल खरीद रहा है तो पच्चीस हज़ार एक्स प्लस चालीस हज़ार वाई, और इन दोनों में जो टोटल कॉस्ट वो इन्वेस्ट करना चाहता है वो सेवेंटी लाख से ज़्यादा नहीं करना चाहता, यानी less than equals to seventy lakh. ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं करेगा तो इस यहाँ पर आपको लेस का साइन लगाना है। अब यहाँ पर देखो तीन जीरो इधर से, तीन जीरो इधर से और तीन जीरो यहाँ से उड़ा दो, ये कॉमन हो गई। उसके अलावा पाँच से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा पाँच, यहाँ जाएगा पाँच अट्ठे चालीस, यहाँ आएगा चौदह पंजे सत्तर, तीन जीरो उड़ानी थी, चौदह पंजे सत्तर, यानी ये आ गया हमारे पास दूसरा कंस्ट्रेंट। अब उसके अलावा यहाँ पर जो इनविजिबल कंस्ट्रेंट है हमारा वो तो रहेगा ही रहेगा, इसके बिना तो क्वेश्चन अधूरा है। Z यहाँ पर क्या बनेगा, Z हमें मैक्सिमाइज करना है, प्रॉफिट हमें मैक्सिमाइज करना है। प्रॉफिट कितना हो रहा है उसको, 4500 का होता है पहले वाले मॉडल पर और 5000 का हो रहा है दूसरे मॉडल पर। तो कंस्ट्रेंट आ गए, Z आ गया, ग्राफ बना दोगे, ग्राफ में आपको फिर वैसे ही बनाना है। X को आप ज़ीरो करोगे Y आ जाएगा 250, Y को ज़ीरो करोगे X आ जाएगा 250। एक लाइन तो आ गई हमारे पास, ये ये लाइन लिख दी हमने, किसकी लाइन है जी, x plus y equals to two fifty. Graph में ध्यान रखना इक्वल्स टू लगा कर ही लिखना है लाइन में, यहाँ ग्रेटर और लेस मत लगा देना। यहाँ पर x को अगर ज़ीरो करते हैं तो y की वैल्यू कितनी बनेगी, वन फोर्टीन हंड्रेड अपॉन में एट, तो y की वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो सेवेंटी फाइव, यानी यहाँ पर आ जाएगा। और y को ज़ीरो करते हैं तो x की वैल्यू आ जाएगी आपके पास फाइव से डिवाइड करोगे तो टू एट्टी, तो टू एट्टी आ जाएगा इसके बाद।
तो ये आपके पास दूसरी लाइन आ गई, ठीक है। ये लाइन भी दिखा देना भाई कौन सी लाइन है, यहाँ पर दिखा दो, जहाँ जगह मिले वहाँ दिखा दो जी। फाइव एक्स प्लस में eight y equals to fourteen hundred, x zero ये हो ही गया, वाई ज़ीरो ये हो गया। एरो सभी पर होनी चाहिए ग्राफ में जितनी भी लाइनें आप बनाओगे। अब यहाँ पर पॉइंट टेस्ट करते हो तो यहाँ पर आप रखोगे, इससे यहाँ पर रखोगे तो zero less than equals to two fifty, true statement है। यहाँ पर रखोगे zero less than equals to fourteen hundred, ये भी ट्रू स्टेटमेंट है, यानी जो इसका शेडेड पोर्शन है वो होगा यहाँ पर नीचे की तरफ। ये वाला पॉइंट और निकालेंगे, ये वाला पॉइंट आ जाएगा, इन दोनों का कॉमन पॉइंट, तो इन दोनों का कॉमन पॉइंट आ गया, यानी यहाँ से इसको फाइव से मल्टीप्लाई करके एलिमिनेशन मेथड लगा देना, तो पॉइंट हमारे पास बनेगा टू हंड्रेड एंड फिफ्टी। और I hope आपको ये पॉइंट वॉइंट निकालने आते होंगे, इसमें कमेंटिंग मत करना कि सर पॉइंट हम कैसे निकालें, ठीक है। एलिमिनेशन मेथड लगाओ, सब्स्टिट्यूशन लगाओ, कोई भी मेथड लगा दो, पॉइंट निकाल देना। अब पॉइंट आपके पास आ गए सारे कॉर्नर पॉइंट। यहाँ तक का मेथड आपको कॉर्नर पॉइंट मेथड में और इसमें दोनों में ही करना होता है। यहाँ से मेथड अब चेंज होता है। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, जो z आपके पास है, आपको ना एक कन्वीनियंट वैल्यू लेनी है z के लिए, तो take a convenient value, convenient की स्पेलिंग देख लेना भाई, convenient value for z that is, अब वो वैल्यू क्या होगी, क्या ले सकते हो। सबसे आसान तरीका ये रहता है कि आप वैल्यू ऐसी लो जो, जो इन दोनों से आप अगर डिवाइड करना चाहो तो डिवाइड हो जाए, यानी इन दोनों का सीधा उठा के एलसीएम ले लो, ठीक है। या फिर कोई ऐसी वैल्यू ले लो जो आपको पता है कि एलसीएम बेशक ना हो लेकिन वो इन दोनों से डिवाइड हो जाए। तो मैंने यहाँ पर वैल्यू ले ली नाइन्टी थाउजेंड, नाइन्टी थाउजेंड इससे भी डिवाइड हो जाएगा, इससे भी डिवाइड हो जाएगा। तो कुछ भी आप वैल्यू ले सकते हो, कुछ ऐसा फिक्स नहीं है कि भाई ये वैल्यू लेनी है ये नहीं लेनी है, आप कुछ भी वैल्यू ले सकते हो। तो नाइन्टी थाउजेंड मैंने यहाँ पर रखा, तो ये बन गया इससे forty five hundred x plus five thousand y equals to में नाइन्टी थाउजेंड। अब आपको ये देखना है कि इससे अगर आप एक लाइन ड्रॉ करना चाहो इजीली ड्रॉ कर सकते हो इन पॉइंट्स के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड के हिसाब से आपने फिफ्टी के हिसाब से लिया है या फिर हंड्रेड के हिसाब से लिया है ग्राफ में, वो देख लेना। मतलब बहुत छोटी वैल्यू ना हो, जैसे वन आ जाए टू आ जाए तो ग्राफ में आपको प्लॉट करने में दिक्कत होगी। बहुत बड़ी वैल्यू नहीं आनी चाहिए तो ग्राफ में आप कहाँ से लाओगे। तो ऐसी वैल्यू आपको देखनी है एक्स और वाई की जो ईजिली आप यहाँ पर प्लॉट कर सको। जैसे अगर मैं यहाँ पर एक्स को जीरो रखता हूँ तो वाई की वैल्यू यहाँ से निकालूंगा तो तीन जीरो ये कट जाएगी, वाई की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर एटीन। अब इस वाले पॉइंट्स के अंदर, इन पॉइंट्स के अंदर एटीन को रखना थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो फिर हमें क्या करना चाहिए, हम ये करते हैं कि हम इस वैल्यू को बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा और एक ज़ीरो और लगा देते हैं। उससे क्या होगा, y की वैल्यू आ जाएगी वन एटी। ठीक है, इस वाले में केस में अगर मैं अगर मैंने x को ज़ीरो रखा है तो y की वैल्यू मुझे मिल रही है 180, इजीली प्लॉट हो जाएगी, 180 मेरे को इजीली मिल जाएगा यहाँ पर। अब उसके बाद दूसरी वैल्यू देखो आप, अगर आप इसको ज़ीरो करते हो तो ये दो ज़ीरो तो ये कट गई, पैंतालीस दूनी नब्बे यानी दो सौ आ जाएगा। अब इन पॉइंट्स को आप प्लॉट करो यहाँ पर ज़ीरो वन एटी, तो ज़ीरो वन एटी इधर हो गया और two hundred zero, two hundred zero इधर हो गया कहीं। अब आपने इसको ज्वाइन करना है। अब जितने भी कॉर्नर पॉइंट है ना वहाँ से इसके पैरेलल आपको लाइन पास करते हुए चलना है। तो एक अगर कॉर्नर पॉइंट इधर रह गए तो वापस लाइन को इधर ले आओ, इसके पैरेलल आपको ड्रॉ करना है बस लाइन को, ठीक है। एक ये जीरो जीरो यहाँ से भी पास कर देना, पैरेलल होनी चाहिए लाइन, फिर बता रहा हूँ, ठीक है। अब इस तरीके से आप ऐसे पास करते जाओगे। अब आपको ये देखना है कि आपकी जो लाइन है वो सबसे लास्ट में कहाँ से पास करेगी। ये वाली लाइन ये लगभग यहीं से पास करेगी। और अब जब आप इसको ग्राफ पे बनाओगे ना सही तरीके से, तो आप देखोगे कि आपकी लाइन जो है सबसे लास्ट में इस पॉइंट से पास कर रही है, ठीक है। अभी थोड़ा बहुत हो सकता है कि पैरेलल वैरलल मेरी ना बनी हो, क्योंकि मैं तो रफली बना रहा हूँ। अब आप ये देखना कि जो सबसे लास्ट पॉइंट जो मिलेगा कॉर्नर पॉइंट में से, चाहे वो ये हो चाहे ये हो चाहे वो हो, जो सबसे लास्ट पॉइंट आपको मिलेगा वहाँ से आपको मिलेगी इसकी मैक्सिमम वैल्यू। और इस लाइन को हम बोलते हैं आईएसओ मैक्सिमम लाइन। तो ये इसका मतलब क्या हुआ, which passes through, which passes through 250 which is furthest point. तो इसका मतलब मैक्सिमम वैल्यू आएगी हमारे पास कितनी, आ, इस पॉइंट पर मैक्सिमम वैल्यू आएगी। इस पॉइंट को आप रख देंगे यहाँ पर z के अंदर, तो आपके पास इसकी मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पर प्रॉफिट हम लिख देंगे, profit is maximum at 250, और मैक्सिमम प्रॉफिट क्या होगा, जो आपके पास z था यहाँ पर 4500 इंटू में x, x की जगह रख दिया हमने 200 और 5000 इंटू में y। इसको सॉल्व करो, इनको ऐड करते हैं, तो इलेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का उसको टोटल प्रॉफिट हो जाएगा अगर वो 200 प्रोडक्ट रखता है डेस्कटॉप के और 50 प्रोडक्ट रखता है पोर्टेबल के। अब उसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर आपको टेबल बनी बनाई दे रखी है, तो कंस्ट्रेंट बनाना और आसान है। तो कंस्ट्रेंट बनाने हमें और आसान है। यहाँ पर दो आइटम है, एक्स और वाई। आयरन इतना लगेगा दोनों में, कैल्शियम इतना लगेगा, विटामिन इतना लगेगा, तो तीन चीज़ें हैं यहाँ पर। तो यहाँ से आप कंस्ट्रेंट बनाओगे सिक्स एक्स प्लस में टू वाई। अब आयरन होना कितना चाहिए, वो कह रहा है कि आयरन होना चाहिए एटलीस्ट एटीन मिलीग्राम, एटलीस्ट है तो greater than equals to eighteen. Two common निकल जाएगा तो टू थ्री जा एक्स, ये बन गया पहला कंस्ट्रेंट। फिर दूसरा आ जाएगा थ्री एक्स प्लस में three y greater than equals to कितना है ट्वेंटी वन कैल्शियम, थ्री कॉमन निकाल दो। तीसरा कंस्ट्रेंट बनेगा विटामिन का, यानी टू एक्स प्लस में फोर वाई, ये कितना है आपके पास विटामिन है सिक्सटीन, तो यहाँ से टू कॉमन निकाल दो। और फिर आपको ये इनका प्राइस दे रखा है, टैबलेट एक्स का प्राइस है दो, टैबलेट वाई का प्राइस है। इससे पहले जो इनविजिबल कंस्ट्रेंट है हमारे वो लिख लो। जेड आ गया टू एक्स प्लस में वाई। अब हमें क्या करना है, मिनिमम कॉस्ट निकालनी है इसकी, तो इसको करना है हमें मिनिमाइज। ठीक है, कंस्ट्रेंट बन गए। फिर उसके बाद ग्राफ बना दो। पहला कंस्ट्रेंट एक्स को जीरो करोगे, वाई की वैल्यू आ जाएगी नाइन, वाई जीरो करेंगे एक्स की आ जाएगी थ्री, तो ये आ गया थ्री एक्स प्लस में वाई इक्वल्स टू नाइन। यहाँ पर करते हैं एक्स की वैल्यू ज़ीरो तो वाई सेवन आ जाएगा, वाई की ज़ीरो तो एक्स भी सेवन आ जाएगा। दूसरा कंस्ट्रेंट ये आ गया x plus y equals to seven. तीसरा कंस्ट्रेंट लेते हैं एक्स ज़ीरो तो वाई आ जाएगा फोर और वाई ज़ीरो करेंगे तो एक्स आ जाएगा एट। तीसरा कंस्ट्रेंट ये आ गया, इसकी एक लाइन होगी हमारे पास x plus two y equals to eight. सारी लाइन हमने बना दी। अब यहाँ पर अगर हम पॉइंट टेस्ट करें, ज़ीरो ज़ीरो पुट करें, तो ज़ीरो ज़ीरो जब आप यहाँ पर पुट करोगे तो इसमें आ जाएगा फॉल्स, क्योंकि zero greater than equals to nine, यहाँ भी फॉल्स, यहाँ भी फॉल्स, तीनों में फॉल्स आ रहा है। तो तीनों में फॉल्स आ रहा है तो यानी तीनों का जो कॉमन पार्ट है ना वो अवे फ्रॉम ओरिजिन होगा, यानी ओरिजिन से दूर होगा। ओरिजिन से दूर होने का मतलब है कि आपको जो शेडेड पॉइंट होगा, शेडेड पार्ट होगा आपका, वो ये वाला पार्ट आ जाएगा।
अब इसमें कॉर्नर पॉइंट एक तो ये बनेगा, एक ये बनेगा, एक ये बनेगा और एक ये बनेगा। तो ये दो पॉइंट तो हैं हमारे पास eight zero and zero nine. ये दोनों पॉइंट हम निकाल लेंगे वो इक्वेशन को सॉल्व करके। ये वाला जो पॉइंट है वो किस लाइन का है, इस लाइन का है और इस लाइन का है। इन दोनों लाइन को, इन दोनों लाइन को आप सॉल्व करके निकाल दो, एक ये वाली और एक ये वाली, सेकंड और थर्ड को। तो पॉइंट हम निकालेंगे तो ये सिक्स वन आ रहा है, ये वाला पॉइंट सिक्स वन आ रहा है और ये वाला पॉइंट वन सिक्स आ रहा है। ठीक है, ऐसे दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आप ये पॉइंट निकाल लेंगे। अब उसके बाद फिर हम वही take a convenient value for z. तो यहाँ पर वैल्यू ले लेते हैं, दोनों का एलसीएम में टू है, तो यहाँ पर हमने लिया टू एक्स प्लस में वाई इक्वल्स टू टू। अब एक्स को जीरो करेंगे तो वाई की वैल्यू टू आ जाएगी, तो टू इसमें इजीली फाइंड हम कर सकते हैं, और वाई की वैल्यू जीरो करेंगे तो एक्स की वन आएगी, तो वो भी इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो इजीली फाइंड हो रही है तो फिर आपको इसमें वैल्यू में चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अगर लगता है कि भाई ये पॉइंट कम आ रहा है या ज़्यादा आ रहा है तो उस हिसाब से आप वैल्यू को एडजस्ट कर सकते हो। ये वैल्यू आपके लिए है, आप इसीलिए यहाँ पर लिखा था कन्वीनियंट वैल्यू, जो आपको कन्वीनियंट लगती है वो वैल्यू ले सकते हो। तो हमने एक्स को जीरो करा, वाई की वैल्यू आई वन हमारे पास, नहीं वाई की वैल्यू आई टू, और वाई को जीरो करा, एक्स की वैल्यू आई वन। अब यहाँ से हम एक लाइन ड्रॉ करते हुए चलेंगे, ये लाइन हमने ड्रॉ करी। अब इसके पैरेलल आप लाइन ड्रॉ करते हुए जाओ। अब जो भी यहाँ पर कॉर्नर पॉइंट है उसमें आपको देखना पड़ेगा कि सबसे पहले किस कॉर्नर पॉइंट से आपकी लाइन पास होगी, क्योंकि मिनिमम वैल्यू निकालनी है, तो सबसे पहले किस पॉइंट से पास होगी। तो जब आप इसकी एक लाइन और ये जाओगे, कॉर्नर पॉइंट देखने, ठीक है, इस पॉइंट्स का कोई मतलब नहीं, कॉर्नर ये जो रेड वाले पॉइंट है इनको देखना है। फिर हम और आगे चलेंगे, फिर हम और आगे चलेंगे तो सबसे पहले ये वाला पॉइंट आ रहा है, ये वाला, इस पॉइंट से लाइन हमारी सबसे पहले पास हो रही है, यानी जो मिनिमम वैल्यू होगी इसकी, मिनिमम वैल्यू एट वन सिक्स, और वो मिनिमम वैल्यू होगी क्या, इसको z में पुट कर देंगे, z है हमारे पास टू एक्स, यानी टू इंटू वन प्लस में सिक्स यानी एट आ जाएगी। तो आठ रुपये की इसकी कॉस्ट पड़ती है, जो कि है मिनिमम कॉस्ट। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही जो LPP का है One Shot है, ये हमने यहीं पर कंप्लीट कर और सभी तरह के क्वेश्चन मैंने तुम्हें करा दिए लगभग। फॉर्मुलेशन कैसे करना है, कॉर्नर पॉइंट मेथड कैसे करना है, ISO profit and cost method कैसे करना है। आई होप आपको इस One Shot के बाद LPP का जो कंसेप्ट है वो अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा और एग्जाम में आपके इसमें पूरे के पूरे नंबर आपको मिलेंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks all of you.